Welcome to exam preview. इस वीडियो में 19 दिसंबर 2018 को हुए Delhi Police MTS के एग्ज़ाम का Complete Solution देखेंगे और इसी तरह के क्वेश्चन Delhi Police MTS 2022 के एग्ज़ाम में भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया था, जिम्नास्टिक वर्ल्ड चैलेंज कप 2018 में स्वर्ण पदक जीतने वाला पहला भारतीय कौन है? इसका सही आंसर हो जाएगा option D, Deepak Karmakar. Next question हो जाएगा, ये एक सीरीज दी हुई है, वह अगला नंबर पूछा गया है। चार व नौ के मध्य पाँच का अंतर है, नौ व उन्नीस के मध्य दस का अंतर हो जाएगा, उन्नीस व उनतालीस के मध्य बीस का, तो इसी क्रम में उनतालीस व अगली संख्या के मध्य अंतर हो जाएगा चालीस का। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उनासी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, संगीत से कौन सा वेद संबंध है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सामवेद। सामवेद संगीत से संबंधित है। इसके अलावा यजुर्वेद मंत्रों से संबंधित है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद माना जाता है। वे अथर्ववेद ये हो जाएगा जादू टोना से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, प्रतिमान को पूरा करने वाले चित्र को पहचानिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उस जोड़ी का चयन कीजिए जिसमें शब्दों का संबंध अन्य से भिन्न है। तो झाड़ू का काम होता है झाड़ने या क्लीन करने का, और चम्मच का काम होता है खिलाने का, साबुन का काम होता है धोने का। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गिरीदार फल फोड़ना। ये गिरीदार फल का कोई काम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, छः किलोमीटर चलने के बाद मैं दाएं मुड़ता हूँ और दो किलोमीटर चलता हूँ और फिर मैं बाएं मुड़कर दस किलोमीटर चलता हूँ। अंत में मैं उत्तर की ओर चलता हूँ। मैंने अपनी यात्रा किस दिशा से आरंभ की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दक्षिण दिशा से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यदि ए तथा बी दोनों दो और तीन के गुणज हों तथा उनका योग अठहत्तर हो तो उनके मान होंगे। सबसे पहले इनके योग देख लेते हैं। छत्तीस व बासठ का योग हो जाएगा अट्ठानवे, तो ये गलत हो जाएगा। इसी तरह से बारह व छियासठ का योग हो जाएगा अठहत्तर, और आगे दिया हुआ है दस व अड़सठ का योग हो जाएगा अठहत्तर। इसी तरह से आगे हो जाएगा छब्बीस व बासठ का योग हो जाएगा अट्ठासी, तो ये भी गलत हो जाएगा। अब हमारा आंसर आ जाएगा बी या सी में से। अब देख लेते हैं, बारह दो व तीन का गुणज है, ठीक है। इसी तरह से छियासठ दो व तीन का गुणज है। हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ये एक सीरीज दी हुई है, वह अगला नंबर पूछा गया है। नौ व अठारह के मध्य अंतर नौ का हो जाएगा, अठारह व छत्तीस के मध्य ये हो जाएगा अठारह का अंतर, और छत्तीस व बहत्तर के मध्य छत्तीस का अंतर। इसी तरह से बहत्तर व अगली संख्या के मध्य बहत्तर का अंतर हो जाएगा, तो बहत्तर में बहत्तर जोड़ेंगे ये आ जाएगा एक सौ चौवालीस। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यदि दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए, उत्तर पूर्व पश्चिम तथा इसी तरह आगे भी सिलसिला जारी रहे तो पश्चिम क्या हो जाएगा। हमारे सामने दिशाएं दी हुई हैं। अब इसमें दिया हुआ है दक्षिण पूर्व दिशा को हम उत्तर लिखते हैं और उत्तर पूर्व दिशा ये हो जाएगी पश्चिम। हमसे पूछा गया है पश्चिम दिशा क्या हो जाएगी, तो पश्चिम दिशा दिशा हो जाएगी दक्षिण पूर्व। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अठारह वर्ष से ऊपर की आयु वाले प्रत्येक नागरिक को मतदान करने का अधिकार है, इस विशेषता को क्या कहा जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, छत्तीसगढ़ की राजधानी का नाम है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रायपुर। इसके अलावा रांची झारखंड की राजधानी है, वे पटना बिहार की, इंदौर मध्य प्रदेश का एक सिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किसी मिनी बस में छः सीटें खाली हैं, तीन व्यक्ति उन सीटों पर कितने तरीके से बैठ सकते हैं। तो छः सीटों पर तीन व्यक्ति सबसे पहले एक एक कर कर बैठ जाएंगे, उसके बाद तीन सीटें बचती हैं, चार, पाँच व छठी, ये आ जाएगा, इनको गुणा करेंगे एक सौ बीस। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, कोई दूध वाला एक्स रुपए प्रति लीटर की दर से दूध खरीदता है तथा दो एक्स प्रति लीटर की दर से बेचता है, फिर भी वह शुद्ध दूध के प्रति छः लीटर में दो लीटर पानी डालता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं कि वह छः लीटर दूध खरीदता है, तो छः लीटर दूध का मूल्य हो जाएगा छः रुपये क्रय मूल्य, और बेचेगा वो तो छः लीटर में दो लीटर पानी मिलाएगा, तो ये हो जाएगा टोटल आठ लीटर, और इसे बेचेगा दो लीटर दो लीटर प्रति रुपये की दर से, तो ये इसका विक्रय मूल्य आ जाएगा आठ दूनी सोलह। अब सोलह में से छः घटाएंगे तो उसे टोटल दस रुपये का लाभ होता है, और दस का लाभ छः के ऊपर गुणा छः गुणा सौ, तो ये आ जाएगा हमारा एक सौ छियासठ पॉइंट छियासठ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अजीम प्रेमजी ने फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप पुरस्कार 2018 जीता, वे किसके चेयरमैन हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विप्रो के। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से किस राज्य में चुनाव नहीं होने वाले हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Gujarat. Next question हो जाएगा, उत्तर चित्र से एक उपयुक्त चित्र चुने जो प्रश्न चित्र को प्रतिस्थापित करेगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उस शब्द का चयन कीजिए जो अन्य से भिन्न है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुई। ब्लेड, कुल्हाड़ी व कैंची काटने का काम करती हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुई। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यहाँ पासे की दो स्थितियाँ दर्शाई गई हैं। यदि तल में दो बिंदु हों तो उनके ऊपर में कितनी बिंदुएं होंगी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, पिता ने अपने पुत्र से कहा, तुम्हारे जन्म के समय में उतनी ही आयु का था जितना तुम्हारी वर्तमान आयु है। यदि पिता की वर्तमान आयु अड़तीस वर्ष हो तो पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु क्या थी? इसे करेंगे, माना पुत्र की वर्तमान आयु बराबर x, तो पिता की पुत्र के जन्म के समय आयु हो जाएगी अड़तीस माइनस एक्स। इसे लिखेंगे अड़तीस माइनस एक्स बराबर एक्स, ये हो जाएगा दो एक्स बराबर अड़तीस, तो एक्स का मान आ जाएगा एक्स बराबर उन्नीस वर्ष। पुत्र की वर्तमान आयु हो जाएगी उन्नीस वर्ष। वे पाँच साल पूर्व पुत्र की आयु पूछी है, यह आ जाएगी उन्नीस माइनस पाँच बराबर चौदह। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, नदियों के मध्य वाली भूमि को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोआब। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ये एक श्रेणी दी हुई है, वह अगले नंबर के बारे में पूछा गया है। सबसे पहले हम इनकी नंबरिंग कर लेते हैं। ए मतलब एक, ई मतलब पाँच, और जे दसवें नंबर पर आता है, एन चौदहवें नंबर पर, एस उन्नीसवें नंबर पर व डब्लू तेईसवें नंबर पर। अब इसमें देख लेते हैं, ए व ई के मध्य चार का अंतर है, ई व जे जे के मध्य पाँच का अंतर है, जे व एन के मध्य चार का अंतर है, एन व एस के मध्य पाँच का, एस व डब्लू के मध्य चार का, और इसी तरह से डब्लू में पाँच जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा बी। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन समुद्रगुप्त के दरबार में कवि और मंत्री था? इसका सही आंसर हो जाएगा option B Harisena. Next question हो जाएगा, गोल्डन ग्लोब रेस क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ग्लोब के चारों ओर की यात्रा। इसको इंग्लिश में बोला जाता है sail around the globe, globe के चारों ओर बिक्री। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 26 नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, इंटरनेट से संपर्कित स्मार्टफोन, वायरलेस डिवाइसेस, होम उपकरण तथा व्हीकल्स जैसे उपकरणों को जोड़ा जाता है तथा डेटा विनिमय में सहायक होता है। निम्न में से ऐसा कौन सा नेटवर्क डिवाइस है? इसका सही आंसर हो जाएगा option C internet of things. Next question हो जाएगा, शब्दकोश के आधार पर व्यवस्थित कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, इसमें सबसे पहले आ जाएगा डी, उसके बाद आ जाएगा ए, उसके बाद सी, उसके बाद ई और उसके बाद आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, संस्कृति एवं समुदाय के लिए निक्की एशिया पुरस्कार 2018 किसे दिया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा option D doctor Bindeshwar Pathak को। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, इसमें कुछ आकृतियां दी हुई हैं, वे अगली आकृति के बारे में पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किसी पासे को चार बार फेंका गया और उसके चार भिन्न भिन्न परिस्थितियों को नीचे दर्शाया गया है। दो दर्शाने वाले फलक फलकों के विपरीत फलक पर संख्या ज्ञात कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, इनमें से कौन सा धातु का एक गुण नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भंगुरता। आघातवर्धनीयता, कठोरता व तन्यता ये धातु के गुण है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, एफ ए ओ का पूर्ण रूप है। इसका सही आंसर हो जाएगा option first, food and agriculture organisation. Next question हो जाएगा, प्राय समाचार पत्रों में व्याप्त सबरीमाला मंदिर कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, एक महिला की ओर इशारा करते हुए अभिजीत ने कहा, उसकी पोती मेरे भाई की एकमात्र पुत्री है। तो ये कोई महिला हो जाएगी, उसकी पोती मेरे भाई की एकमात्र पुत्री है, तो ये अभिजीत का भाई हो जाएगा, उसकी एकमात्र बेटी है। तो ये महिला अभिजीत व अभिजीत के भाई की माता हो जाएगी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, थेंगटा एक मार्शल कला है जिसका संबंध है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, मणिपुर से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, यदि वृत्त एक तथा वृत्त दो की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन हो तो उन वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. इसमें दिया हुआ है पहले वृत्त की त्रिज्या हो जाएगी दो का वर्ग और इसी तरह से दूसरे वर्ग की त्रिज्या हो जाएगी तीन का वर्ग। इसमें पाई से पाई काट देंगे तो नीचे आ जाएगा दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर नौ, ये आ जाएगा चार अनुपात नौ। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, दांडी मार्च का कारण क्या था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, नमक कानून तोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, फीफा वर्ल्ड कप 2018 का आयोजन कहाँ हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रूस में। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की दर से गतिमान कोई कार एक घंटे में एक दूरी तय करती है। यदि इस कार की गति दर 15 किलोमीटर प्रति घंटा से कम हो जाए तो यह उतनी ही दूरी तय करने में कितना समय लेगी? यहाँ कार की चाल दी हुई है पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा और कार द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी हो जाएगी पैंसठ किलोमीटर। आगे दिया हुआ है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा कार की चाल कम करने पर कार की चाल आ जाएगी पचास किलोमीटर प्रति घंटा। और हमसे पूछा गया है उतनी ही दूरी तय करने में समय, तो समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी हो जाएगी पैंसठ किलोमीटर बटे चाल हो जाएगी पचास, ये आ जाएगा एक पॉइंट तीन घंटा। और समय पूछा गया है मिनटों में, इसको साठ से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा अठहत्तर मिनट। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वर्ग नाइन की अंतिम परीक्षा में पचास छात्र हैं, इनमें से दस प्रतिशत छात्र फेल हो जाते हैं। वर्ग दस में जाने वाले छात्रों की संख्या, तो इसमें देख लेते हैं, वर्ग दस के पास छात्रों का प्रतिशत बराबर आ जाएगा सौ प्रतिशत माइनस दस प्रतिशत बराबर नब्बे प्रतिशत। नवीं से दसवीं कक्षा में टोटल नब्बे प्रतिशत छात्र आते हैं, तो पचास का नब्बे प्रतिशत ये हो जाएगा पचास गुणा नब्बे बटे सौ, इसको काटेंगे तो नीचे आ जाएगा दो बराबर पैंतालीस छात्र नवीं से दसवीं में जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सार्क का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, काठमांडू नेपाल में। सार्क की स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को ढाका बांग्लादेश में हुई थी और सार्क का पूरा नाम होता है South Asian Association for Regional Cooperation. इसे 17 जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी को काठमांडू स्थानांतरित कर दिया गया। सार्क में कुल आठ देश शामिल हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान व श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वे एकमात्र व्यक्ति जिन्होंने दो बार राष्ट्रपति पद की सेवा की है। इसका सही आंसर हो जाएगा option C, doctor Rajendra Prasad. Next question हो जाएगा, उनसठ व छः का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। तो उनसठ के गुणज गुणज हो जाएंगे उनसठ व एक और छः के गुणज हो जाएंगे दो तीन व एक, इसमें कॉमन आ जाएगा एक। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा प्राचीन कर्मकांड था जिसमें घोड़े को शामिल करते हुए राजा यज्ञ संपन्न कराता था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अश्वमेध यज्ञ। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में साइबर सुरक्षा से संबंधित एजेंसी है। इसका सही आंसर हो जाएगा option D, CERT In. Next question हो जाएगा, उस चित्र को चुनिए जो अन्य से अलग है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, दूधवा बाघ रक्षित वन कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, लड़कों की एक पंक्ति में ए पंक्ति के बाएं से दसवें स्थान पर है तथा बी पंक्ति के दाएं से नौवें स्थान पर है। यदि वे अपना अपना स्थान परस्पर बदलते हैं तो ए बाएं से पंद्रहवें स्थान पर आता है। पंक्ति में कितने लड़के हैं? तो ये हो जाएगा ए का स्थान बाएं से दसवां दिया हुआ है, वे बी का स्थान दाएं से नौवां दिया हुआ है। अब ये जब अपना स्थान बदलते हैं तो ए का स्थान बाएं से पंद्रहवां हो जाता है, तो इसमें पंद्रह में नौ जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा चौबीस, इसमें से एक घटाएंगे तो ये आ जाएगा तेईस। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, स्विमिंग के लिए क्या अनिवार्य है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जल। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से किसका उल्लेख प्रस्तावना में नहीं मिलता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्वतंत्रता। इसके अलावा गणतंत्र, लोकतंत्र व धर्मनिरपेक्षता, ये तीनों शब्द प्रस्तावना में विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, प्रसिद्ध टॉय ट्रेन जिसकी यात्रा ब्लैंक से आरंभ होती है तथा न्यू जलपाईगुड़ी में समाप्त होती है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल से प्रसिद्ध टॉय ट्रेन प्रारंभ होती है तथा न्यू जलपाईगुड़ी तक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा हिंदुस्तानी संगीत से जुड़ा है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ध्रुपद, ख्याल व ठुमरी, ये तीनों हिंदुस्तानी संगीत के प्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, रूस के अंतरिक्ष एजेंसी का नाम बताएं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रोसकोसमोस रूस की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, और इसरो भारत की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, खुदाई खिदमतगार का निर्माण किसने किया? इसका सही आंसर हो जाएगा option C, Khan Abdul Ghaffar Khan. Next question हो जाएगा, एरी, टसर तथा मूंगा का प्रकार होता है। तो एरी, टसर तथा मूंगा रेशम के प्रकार होते हैं। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, किस धातु पत्र से खाद्य पदार्थों को लपेटा जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एल्यूमिनियम फॉइल से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वह कौन एकमात्र भारतीय हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार प्राप्त हुआ? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, बाबा आमटे एकमात्र भारतीय हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार प्राप्त हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वर्षा बूंदा बूंदी होना, जिस तरह से वर्षा का संबंध बूंदा बूंदी या कम वर्षा से है, उसी तरह दौड़ने का संबंध हो जाएगा धीमी वर्षा से। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, अंतरिक्ष अनुसंधानों को प्रोन्नत करना। इसके अलावा मुफ्त कानूनी सहायता, समान आचार संहिता व सहकारी संस्थानों का संवर्धन, ये नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, ए तथा बी का औसत मासिक आय 1010 है तथा औसत मासिक व्यय 450 है, उनकी औसत बचत ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन में ए व बी की औसत आय दी हुई है 1010, तो ए व बी की कुल आय हो जाएगी 1010 गुणा दो बराबर 2020। ए व बी का औसत खर्च दिया हुआ है 450, तो ए व बी का कुल खर्च आ जाएगा 450 गुणा दो बराबर 900। अब ए व बी का कुल बचत आ जाएगा कुल आय माइनस कुल खर्च, यह आ जाएगा 1120। ए व बी की औसत बचत पूछी है तो ए व बी की औसत बचत बराबर आ जाएगी 1120 बटे दो बराबर 560। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, दिए गए चित्र को रंगने में भिन्न भिन्न रंगों की न्यूनतम संख्या इस प्रकार ज्ञात कीजिए कि चित्र के आसन दो क्षेत्रों की रंगाई एक ही रंग से नहीं की जाए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ये एक रीजनिंग का क्वेश्चन है। जिस तरह से बढ़ाई का संबंध आरा व कील से है, उसी तरह से बाल चिकित्सक का संबंध हो जाएगा स्टेथोस्कोप व थर्मामीटर। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उस विकल्प चित्र को ज्ञात कीजिए जिसमें चित्र एक्स के भाग के रूप में पाया जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा सर्वाधिक प्रसिद्ध अशोक स्तूप है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सांची स्तूप। और सांची स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा सारनाथ, सारनाथ हो जाएगा वाराणसी उत्तर प्रदेश में। वैशाली व राजगृह ये बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, दिए गए चित्र में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इस चित्र में त्रिभुजों की कुल संख्या पंद्रह है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, उस चित्र का चयन कीजिए जो खाली बॉक्स में जाएगा ताकि निम्न दो चित्रों का संबंध ठीक वैसा ही हो जैसा कि इनके ऊपर वाले चित्रों में है। जिस तरह से आंखों से देखा जाता है वह दूरबीन दूर तक देखने में सहायता करती है, उसी तरह से मुंह से बोला जाता है वे माइक दूर तक आवाज़ पहुंचाने में सहायता करता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, विंबलडन ओपन 2018 का महिला एकल खिताब किसने जीता? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एंजेलिक कर्बर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, Ease of doing business index का प्रकाशन कौन करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा option B World Bank. Next question हो जाएगा, किस मुगल शासक के अंतर्गत चित्रकला अपने शिखर पर पहुंचा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन वेन चित्र गाजर खाद्य सब्जी के मध्य सही संबंध को दर्शाता है? तो गाजर एक सब्जी हो जाएगी, वे गाजर व सब्जी दोनों खाद्य के अंदर आ जाएंगे। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, प्रतिमान को पूरा करने वाले चित्र को पहचानिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, गेंदों की एक थैले में से एक लाल रंग की गेंद निकालने की प्रायिकता एक बटे नौ है। यदि थैले में कुल पैंतालीस गेंदें हों तो उनमें से कितनी गेंदें लाल रंग की नहीं हैं? तो लाल रंग की गेंद निकालने की प्रायिकता दी हुई है एक बटे नौ और कुल गेंदें हो जाएंगी पैंतालीस, तो लाल रंग की गेंदें हो जाएंगी एक बटे नौ गुणा पैंतालीस, ये आ जाएगा पाँच। लाल रंग की गेंदों की संख्या आ जाएगी पाँच। पैंतालीस में से पाँच घटाएंगे तो चालीस गेंदें हो जाएंगी जो लाल रंग की नहीं है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, ए बी की बहन है, सी बी की माता, डी सी के पिता हैं, ई डी की माता, तो ए किस प्रकार डी से संबंधित है? तो ए डी की पोती हो जाएगी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हम्पी। हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, हाल ही में गाजा चक्रवात ने किस राज्य में धावा बोला? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, श्रेणी पूरा कीजिए। इसमें एक सौ तिहत्तर व एक सौ बावन के मध्य इक्कीस का अंतर है, एक सौ बावन व एक सौ इकतीस के मध्य इक्कीस का अंतर है, एक सौ इकतीस व एक सौ दस के मध्य इक्कीस का अंतर है। इसी तरह से एक सौ दस में से इक्कीस घटाएंगे तो ये आ जाएगा नवासी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, श्रेणी पूरा कीजिए। इसमें सबसे पहले वॉलीबॉल, उसके बाद हॉकी, उसके बाद फुटबॉल। तो इस क्रम में अगले आगे क्या आएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बेसबॉल भी इसी तरह का गेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न चार विकल्पों में से उस चित्र का चयन कीजिए जो चित्र आव्यूह को पूरा करेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न को तार के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वैशाली नगर तथा सी स्कीम में बीस हजार लोग रहते हैं, उनमें से नौ हजार लोग समाचार पत्रिका, बारह बारह हजार लोग भारत समाचार पत्रिका का अनुमोदन करते हैं। यदि चार हजार लोग दोनों पत्रिकाओं का अनुमोदन करें तो कितने लोग किसी भी पत्रिका का अनुमोदन नहीं करते हैं? तो सबसे पहले इसमें दिया हुआ है कि नौ हजार लोग समाचार पत्रिका का अनुमोदन करते हैं, वे बारह हजार लोग भारत पत्रिका का, और आगे दिया हुआ है इसमें चार हजार लोग दोनों पत्रिकाओं का अनुमोदन करते हैं। और इसमें पूछा गया है तो कितने लोग किसी भी पत्रिका का अनुमोदन नहीं करते हैं। सबसे पहले नौ में से चार हजार घटाएंगे तो ये आ जाएगा पाँच हजार लोग, या केवल पाँच हजार लोग हुए हैं जो समाचार पत्रिका का अनुमोदन करते हैं। इसी तरह से बारह हजार में से चार हजार घटाएंगे तो केवल आठ हजार लोग भारत पत्रिका का अनुमोदन करते हैं। अब इनको जोड़ लेंगे, पाँच, पाँच हजार प्लस चार हजार प्लस आठ हजार, ये आ जाएंगे टोटल सत्रह हजार। बीस हजार में से सत्रह हजार घटा देंगे, तीन हजार सही आंसर आ जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, श्रेणी पूरा कीजिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, समुद्री जल का दिन में दो बार लयकारी उत्थान तथा पतन कहलाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ज्वार भाटा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, चार संख्याओं का औसत बीस है, यदि इन संख्याओं के योगफल में ए तथा बी को जोड़ा जाता है तो औसत तीस हो जाता है, ए प्लस बी ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन में दिया गया है चार संख्याओं का औसत बीस है, तो चार संख्याओं का कुल हो जाएगा बीस गुणा चार बराबर अस्सी। इसमें आगे दिया हुआ है यदि इन संख्याओं के योगफल में ए व बी को जोड़ा जाता है तो चार में ए व बी मतलब दो संख्याएं जोड़ी जाती हैं, तो इन छह संख्याओं का औसत दिया हुआ है तीस। आगे दे रखा है तो इन छह संख्याओं का कुल हो जाएगा तीस गुणा छः बराबर एक सौ अस्सी। अब एक सौ अस्सी में से अस्सी घटाएंगे तो ये आ जाएगा सौ, ए प्लस बी का मान आ जाएगा सौ। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सरस्वती सम्मान 2018 से किसको सम्मानित किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सीतांशु यशचंद्र को। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, लेजर हिमालय का अन्य नाम बताएं या लोअर हिमालय का अन्य नाम। इसका सही आंसर हो जाएगा option B, Himachal Himalaya. Next question हो जाएगा, वर्ष 2018 में निम्न में से किसको राज्यसभा के लिए मनोनीत नहीं किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, गुलजार को। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, गरम चूल्हा तो ठंडा करने का काम कौन करेगा? जिस तरह से चूल्हा गर्म करने का काम करता है, ठंडा करने का काम करेगा रेफ्रिजरेटर। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में एशियाई सिंहों का प्राकृतिक आवास स्थल कहाँ है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गिरिवन। ये गुजरात में स्थित एक अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, सीएनजी का विस्तार रूप है। इसका सही आंसर हो जाएगा option first, compressed natural gas. Next question हो जाएगा, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, मुंडकोपनिषद से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, लंबाई तेरह मीटर तथा क्षेत्रफल दो सौ छियासी वर्ग मीटर है, मीटर वाले आयत का परिमाप कितना होगा? तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, और तो लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर दिया गया है दो सौ छियासी, और लंबाई दी हुई है इसमें तेरह मीटर गुणा बी बराबर दो सौ छियासी, तो ये आ जाएगा बी बराबर बाईस आ जाएगा। उसके बाद आयत का परिमाप हो जाएगा दो लंबाई प्लस चौड़ाई, ये आ जाएगा दो लंबाई हो जाएगी तेरह प्लस बाईस चौड़ाई, तेरह और बाईस को जोड़ेंगे ये आ जाएगा पैंतीस, पैंतीस को दो से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा सत्तर। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में निम्न में से कौन सा सामान्यतः नहीं मिलता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंह या शेर। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा विद्या की एक प्राचीन संस्था है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तक्षशिला। तक्षशिला बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, चिकन करी किस राज्य से संबंधित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, टेबल का जैसा संबंध कास्ट से है या लकड़ी से है वैसा ही संबंध शर्ट का ब्लैंक से होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कपड़े से। जिस तरह से टेबल को कास्ट या लकड़ी से बनाया जाता है उसी तरह से शर्ट कपड़े से बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, दिए गए चित्र एक्स के सही दर्पण प्रतिबिंब को निम्न चार विकल्पों में से चुनिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, एक घन में कितने विकर्ण होते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट चार। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, उस चित्र का चयन कीजिए जो जेड के खुले चित्र के सर्वाधिक सादृश्य होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, दस वर्षों में दस वर्ष पूर्व बी की जितनी आयु थी ए की आयु उससे दुगनी हो जाएगी। यदि ए की वर्तमान आयु बी से नौ वर्ष अधिक हो तो बी की वर्तमान आयु क्या है?
तो माना बी की वर्तमान आयु बराबर x है, तो ए की वर्तमान आयु हो जाएगी x प्लस नौ। दस दस वर्ष बाद ए की आयु हो जाएगी x प्लस नौ प्लस दस, ये हो जाएगी x बराबर उन्नीस। दस वर्ष बाद b की आयु हो जाएगी x माइनस दस, तो इसको लिखेंगे x प्लस उन्नीस बराबर दो एक्स माइनस दस, ये नीचे आ जाएगा x प्लस उन्नीस बराबर दो एक्स माइनस बीस, तो x बराबर आ जाएगा उन्नीस प्लस बीस, x का मान आ जाएगा उनतालीस। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन सा औषधीय पादप है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तुलसी। तो इसी के साथ हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।